असलाम उलिकुम दोस्तों आप सब लोग को खुशाम अदीद करते हैं आपके अपने चैनल देसी डोक्टर में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बेस्ट हेल्थ मेनिफिट ओफ बासिल सी यानि के तुक मलंगा के इस्तमाल के बेहतेरीन फाइदे चोटे से ये बीच का इसमाल आपकी सिहत के लिए बहुत जादा मुफीद है पूरी दुनिया में तुक मलंगा जैसी कुदरतीने मत को पूरी तरहा नजर अंदाज किया जाता है जो सिहत का एक हजाना होने की बना पर तीविफ वाईस से भरपूर है सिर्फ शर्बत और फलूदा मनाकते वक्ती तुक मलंगा को याद किया जाता है लेकिन आपके इलम में जफा करते चलें के तारीक में इस बीच को करेंसी के दोर पर भी इस्तमाल किया जाता रहा है अस्तक सपाही जंग से पहले इसे खाते थे क्योंके ये तवानाई से भरपूर होता है इसी बना पर तुक मलंगा को दोरने की गजा भी कहा जाता है तुक मलंगा की 28 ग्राम एकदार में 137 कैलोरीज, 12 ग्राम कार्बोहाइडरेट, 4.5 ग्राम चिकनाई, 10.5 ग्राम फाइबर, 6.6 मिली ग्राम मैंगनीज, 255 मिली ग्राम फासफोर, 117 मिली ग्राम के इलावा वाटमन, मादनिया, नियासन, आयोडीन और थाया माइन अब आपको बताते हैं कि कितने फाइदे हैं तुक मलंगा को इस्तमाल करने के, सबसे पहले नमबर पर आपके जिल्द को निकारता है और आपके बुड़ापे को दूर करता है, एक तहकीक से मलूम हुआ है कि इसमें मुझूद कुदिती फैनुली एंटी अक्सिदेंट की म जासे तुक मलंगा हाजमे के लिए इंतहाई मौजू है, अलसी और तुक मलंगा खून में इंसुलीन को ब्रकार रखते हैं और कुलेस्ट्रोल और ब्लैड पेशर को भी लगाम देते हैं, तिबी तहकीका से मलूम हुआ है कि फाइबर पानी जदब करके पेट भरने का एहस बहुत जादा मुफीद है, इसका बाकाइदा इसमाल खून को श्रैनों की तंगी को रोकता है और इन्हिला चक्तार बनाता है, ओमेगा 3 फैटी सिट की वज़ा से ये दिल की सहत के लिए बहुत जादा मुफीद है, अगर इसे दिल का मुहाफिस कहा जाए तो दुरूस्त ह शुगर के मर्ज को दूर करने के लिए मुफीद है, तुक मलंगा में अलफा लाइनली केसिड और फाइबर की वज़ा से खूर में चरबी नहीं बनती, और ना ही इंसुलिन से मुझाहमत पैदा होती है, ये दो एहम अशिया हैं जो के आगे चलकर शुगर के मर्ज की बनते हैं, इसलिए तुक मलंगा का बाकाइदा इस्तमाल शुगर के मर्ज को रोकने में बहुत मतगार साबित होता है, तवानई को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है, एक तहकी के मताबिक तुक मलंगा डेट घेंटे तक तवानई को बढ़ाता है, और वर आप यसे बचाता है तुक मलंगा का इस्तमाल हड़ियों की मजबूती के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है, एक और तुक मलंगा में रोजमरा जुर्याद की 18% केल्शियम पाई जाती है, जो हड़ियों के वज़न और मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी होती है, इस आप यसे बचाते हैं तुक मलंगा का इस्तमाल करने से, अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छी सहित के साथ जिंदे के गुजारें, तो आप तुक मलंगा को अपनी रोज़ना खुरा का हिस्सा बनाएं, यह आपकी सहित के साथ आपकी जिल्द के लिए भी बहुत ज़रूर हमी दीजेगा इजासत मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्ला हाफिज